हेलो स्टूडेंट, तो एक बार फिर से आप सभी लोगों का स्वागत है CLC के डिजिटल प्लेटफॉर्म पे, CLC के यूट्यूब चैनल पे। Myself RC Deywal, team chemistry CLC Sikar. GuruNEETi cum previous year JEE Main के पेपर का हम Solution कर रहे हैं। ऑर्गेनिक की हम ऑर्गेनिक के पेपर्स का हम यूनिट वाइज डिस्कस कर रहे हैं और आज की जो यूनिट है वो है carbonyl compound acid and its derivative N containing compound का पार्ट सेकंड। 2016 टू 2019 टू 2021 तक JEE Main के जितने अटेम्प्ट अब तक हुए हैं उन सारे अटेम्प्ट के इन टॉपिक से जो क्वेश्चन आए हैं वो टोटल 75 क्वेश्चन थे। तो हमने फर्स्ट पार्ट में 40 क्वेश्चन लिए और सेकंड पार्ट में हम 35 क्वेश्चन ले रहे हैं और उनका हम डिस्कशन करने वाले हैं। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। The major product of the following reaction. आपको एक रिएक्शन दी हुई है, इसका मेजर प्रोडक्ट आपको बताना है कि इसका मेजर प्रोडक्ट क्या रहेगा। तो देखने से पता लग रहा है कि एल्कोहल दिया हुआ है और इसकी रिएक्शन करवानी है H2SO4 से। तो ये डिहाइड्रेटिंग एजेंट है। डिहाइड्रेटिंग एजेंट मतलब ये क्या करेगा, H2O बाहर करेगा वाया E1 mechanism. किसके द्वारा करेगा, E1 mechanism के द्वारा ये बाहर करेगा। तो सबसे पहले H plus यहां से आएगा और इस पे क्या करेगा, अटैक करेगा, ऑक्सोनियम आयन बनाएगा। इधर आपके पास CH2 CH3 है और यहां ये कन्वर्ट हो जाएगा OH2 प्लस में। ठीक है, इसके आगे वाली स्टेप जो होगी वो स्लो होगी और RDS होगी और यहां से H2 क्या हो जाएगा, बाहर हो जाएगा और इसके बाद बनेगा कार्बोकैटायन और यहां डबल बॉन्ड ऑलरेडी लगा हुआ है तो इसके बाद ये आपके पास बन जाएगा। ये लो, इस कार्बोकैटायन में कोई रीअरेंजमेंट की पॉसिबिलिटी नहीं है, ऑलरेडी स्टेबल कार्बोकैटायन है। तो आपको इस वे से अल्फा हाइड्रोजन हटान, बीटा अल्फा हाइड्रोजन हटानी है विथ रेस्पेक्ट टू कार्बोकैटायन, जिससे स्टेबल एल्किन बनती हो। तो इसके रेस्पेक्ट में अल्फा अल्फा अल्फा, तो मैं ये वाली एच हटाऊंगा और फाइनली जो प्रोडक्ट बनेगा वो ये बन जाएगा। और ये डबल बॉन्ड आपका क्या है, कॉन्जुगेशन में है, रेजोनेंस में है, साथ के साथ अल्फा हाइड्रोजन भी है, तो ये वाला प्रोडक्ट बनेगा। ऐसा प्रोडक्ट हमें सेकंड दिया हुआ है, तो इस क्वेश्चन का आंसर जो जाएगा वो सेकंड जाएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। The most appropriate reagent for conversion C2H5CN into CH3CH2NH2। मतलब यहां पे आपको ये दिया हुआ है C2H5CN और इसको कन्वर्ट करना है CH3CH2CH2NH2। तो आप देखिए यहां कार्बन, नंबर ऑफ कार्बन कितने हैं, तीन कार्बन है, तो यहां भी नंबर ऑफ कार्बन कितने हैं, तीन है। मतलब बाहर से आपको नंबर ऑफ कार्बन ऐड नहीं करने, जितने रिएक्टेंट में है उतने ही प्रोडक्ट में है। अब हमें यहां पे साइनाइड का रिडक्शन करवाना है, तो साइनाइड का रिडक्शन किसमें होता है? C H two N H two में, और ये काम करता कौन है? L I A L H four यहां करता है। N A B H four cyanide का रिडक्शन नहीं करता है, ये भी साइनाइड का रिडक्शन नहीं करता है। सी एच टू हाइड्राइड है, ये भी नहीं करता है, यहां ये वाला कर देगा, ठीक है। L I L H four से हम सी एन को C H two N H two में क्या कर सकते हैं? रिड्यूस कर सकते हैं, तो आंसर इसका जाएगा L I L H four. Next ji question है, बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है। In the following reaction sequence, आपको एक रिएक्शन सीक्वेंस दी हुई है, इसमें सी क्या होगा, सी का प्रोडक्ट हमें पूछा है कि सी क्या होगा। तो सबसे पहले देखिए आपको दिया हुआ क्या है, ये दिया हुआ है NH2 और ये CH3, और यहां दिया हुआ है NaNO2 plus HCl, मतलब ये क्या हो गया, diazotization reaction. Zero to five degree Celsius दी हुई है, तो पहले डाइजोनियम सॉल्ट बनेगा और ये बन जाएगा N2 plus Cl minus, और इधर CH3 एजिट रह जाएगा। उसके बाद रिएक्शन कराइए Cu2Cl2 plus HCl से, रिएक्शन का नाम है सैंडमायर रिएक्शन, सभी जानते हैं डाइजोनियम सॉल्ट की रिएक्शन है। हेलोजन सप्लाई हो जाएगा, HCl supply हो जाएगा और फाइनली प्रोडक्ट बन जाएगा आपका पास Cl और ये CH3। इसके बाद रिएक्शन कराइए Cl2H mu से, एक ही रिएक्शन करवाइए किससे, Cl2H mu से। तो देखते हैं क्या होता है। जैसे ही इस कंपाउंड की रिएक्शन में करवाऊंगा Cl2H mu से, तो ये होगी FRS free radical substitution. इस sp3 benzylic hydrogen को रिप्लेस कर देगा हेलोजन, और यहां प्रोडक्ट जो बन जाएगा वो ये बन जाएगा Cl CH2Cl। इसके बाद हमें क्या दिया है, इसके बाद दिया है Na dry ether, तो यहां दिया है Na dry ether, Na और ये dry ether, you know this is Wurtz reaction. इस रिएक्शन का नाम क्या है, हुर्ज रिएक्शन नाम है। और कौन सा Cl जल्दी बाहर निकलेगा, ये वाला Cl तो ऑलरेडी रेजोनेंस में है, तो ये Cl sp3 से जुड़ा हुआ है, तो ये Cl3 substitute होगा, फ्री रेडिकल मैकेनिज्म होती है, और दो मोल इसके रिएक्शन करेंगे और ये बन जाएगा Cl। भाई ये Cl क्यों नहीं हटाया, क्योंकि इससे इजी वे में ये sp3 का क्लोरीन का बॉन्ड इजी वे में टूटेगा कंपेरेटिव टू sp2 chlorine का, और इधर से ये CH2 CH2 और ये यहां पे आ जाएगा Cl, ये वाला आंसर आएगा। तो यहां रेडिकल जनरेट हुआ, यहां रेडिकल जनरेट हुआ, ये दोनों जुड़ गए, यहां Cl था, यहां Cl था, इसको बाहर किया, इसको बाहर किया और ये रेडिकल रेडिकल जुड़ गए, तो ये वाला प्रोडक्ट आपका क्या आ जाएगा, फाइनल प्रोडक्ट आ जाएगा। ऐसा ऑप्शन अपने पास है क्या, तो देखने पे पता लगेगा कि ऐसा ऑप्शन अपने पास सेकंड ऑप्शन है, तो आंसर जो जाएगा वो जाएगा second is correct answer. Okay next नेक्स्ट क्वेश्चन है, the major product carbon C of the following reaction sequence will be. इसमें सी आपको मेजर प्रोडक्ट बताना है, ठीक है। सीक्वेंस में क्या होगा, सबसे पहले ये दिया हुआ है NaBH4 क्या है, NaBH4 reducing agent है, क्या है, रिड्यूसिंग एजेंट है। Do not reduce double bond, do not reduce double bond, ये डबल बॉन्ड का रिडक्शन नहीं करता है, केवल एल्डिहाइड का रिडक्शन करेगा और इसको ले आएगा CH2OH में। तो पहले बनेगा CH2 double bond CH और CH2OH। इसकी रिएक्शन करवाई SOCl2 से, तो OH की जगह क्या सप्लाई हो जाएगा, Cl supply होगा। मैकेनिज्म कौन सी होगी, SNI mechanism होगी। और फाइनली जो प्रोडक्ट बनेगा A जो बन जाएगा वो बन जाएगा CH3CH, sorry CH2 double bond CH CH2 और ये Cl, ये वाला प्रोडक्ट आपके पास फाइनली बन जाएगा। इसकी रिएक्शन करवानी है बेंजीन रिंग से एनहाइड्रस AlCl3 से, और ये AlCl3 जो कि क्या है, लेविस एसिड है। ये लेविस एसिड इस Cl को हटाएगा, यहां से इलेक्ट्रोफाइल जनरेट होगा CH2 double bond CH CH2 positive, ये इलेक्ट्रोफाइल है और यहां रिएक्शन होगी वो होगी aromatic electrophilic substitution reaction, aromatic electrophilic substitution reaction, ये वाली रिएक्शन हो जाएगी और ये इस रिंग पे अटैच हो जाएगा। तो फाइनली जो प्रोडक्ट बनेगा ना वो ये वाला बन जाएगा CH2 CH double bond CH2। यहां तक आ गए अपन। ये बी प्रोडक्ट है आपका। इसकी रिएक्शन किससे करवाई है, DBr से करवाई है। तो देखिए थोड़ा सा, अब इसकी रिएक्शन में किससे करवाऊंगा, DBr से करवाऊंगा। तो ये पॉजिटिव और ये नेगेटिव, कौन सी रिएक्शन होगी, electrophilic addition reaction. Double bond पे इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन होगी तो ये इलेक्ट्रॉन इधर से इधर जाएंगे और यहां से D चला जाएगा इस पे। तो पहला जो बना वो ये बना C H H C H positive और ये CH2D। अब इसमें हो जाएगा one two hydride shift, since reaction undergoes through carbocation तो हाइड्राइड शिफ्ट हो जाएगा, तो फाइनली प्रोडक्ट आपके पास बन जाएगा ये वाला CH positive CH2 और ये CH2 और ये D। इसके बाद Br minus यहां पे क्या कर जाएगा, अटैक कर जाएगा। ये लो, तो ऐसा ऑप्शन देखें, एक बार D जुड़ना चाहिए लास्ट वाले कार्बन पे, बेंजीन रिंग पे जो कार्बन लगा उस पे Br जुड़ना चाहिए। ऐसा ऑप्शन देखने जाएंगे अपन तो ऐसा ऑप्शन कहां पे हमें मिला है, ये देखो Second is correct answer. That's a very simple electrophilic addition, reduction, aromatic electrophilic substitution और SNI mechanism इसमें इन्वॉल्व हुई है। Now next देखते हैं। <clears throat> P है on treatment with Br2 FeBr3 in CCl4। ये रिएजेंट करता क्या है? ये इलेक्ट्रोफाइल जनरेट होगा यहां से, FeBr3 है और Br2 है, तो ये इसको ले लेगा और यहां से क्या जनरेट हो जाएगा, Br plus. Produce a single isomer of C8H7O2Br, इसका सिंगल आइसोमर बनता है। While heating P with soda lime give toluene the compound B. अच्छा, इसमें दो इंफॉर्मेशन आपको दी है। ये इलेक्ट्रोफाइल जनरेट करेगा, क्वेश्चन को वापस से देखें, समझें, एकदम इजी सा क्वेश्चन है, कुछ भी नहीं है कि P को जब हीट करते हैं तो वो टोलुइन देता है। P को जब हीट करते हैं तो वो टोलुइन देता है। सोडा लाइम डीकार्बोक्सिलेशन मतलब वहां CO2 बाहर होता है। तो अगर मैं इसको हीट करूंगा तो ये CO2 बाहर, तो यहां भी टोलुइन बनेगी, ये CO2 बाहर, यहां भी टोलुइन बनेगी, ये CO2 बाहर, यहां भी टोलुइन बनेगी, ये CO2 बाहर, यहां भी टोलुइन बनेगी। तो इससे क्वेश्चन सोल्व नहीं हुआ, सभी में टोलुइन बन रही है CO2 बाहर करने पर। बट हमसे ये बोला है कि सिंगल आइसोमर बनाएगा, तो अगर मैं इस पे Br2 plus FeBr3 डालूं तो ये ऑर्थो पैरा डायरेक्टिव, ये कौन सा डायरेक्टिव है, ऑर्थो पैरा डायरेक्टिव, और ये कौन सा डायरेक्टिव है, मेटा डायरेक्टिव, क्योंकि उसका माइनस are लगता है। तो इसकी तो हो गई मेटा, और इसकी हो गई ऑर्थो, और इसकी हो गई मेटा, तो एक ही पोर्शन अपने पास आई। तो यहां पे ये वाला बन जाएगा क्या, COHCH3 और ये Br, only single product बना है। इसमें इसका ऑर्थो पैरा यहां भी है, ऑर्थो और पैरा, तो मोर देन वन पॉसिबिलिटी है। इसका अगर मैं बात करूं ऑर्थो यहां है, पैरा यहां, यहां भी पॉसिबिलिटी है। इसमें इसका बात करूं तो ऑर्थो पे भी जा सकता है और पैरा पे भी जा सकता है, तो इसमें दो पॉसिबिलिटी है, इसमें भी दो पॉसिबिलिटी है, इसमें तीन पॉसिबिलिटी है। फर्स्ट वाले में केवल सिंगल पॉसिबिलिटी है, एक ही पोर्शन खाली है, तो आंसर जाएगा वो जाएगा फर्स्ट। ठीक है, next, an organic compound a molecular formula C6H12O2। ठीक है, क्वेश्चन को समझना, एक सिंपल सा क्वेश्चन है। Was hydrolyzed with dilute H2SO4 give carboxylic acid and alcohol C। कोई एक कंपाउंड था, इसको मैंने हाइड्रोलाइज किया डाइल्यूट H2SO4 से, तो उसने बी एसिड दिया और सी एल्कोहल दिया। इसका मतलब ए क्या है, एस्टर है, क्योंकि एस्टर के हाइड्रोलाइसिस से एसिड और एल्कोहल का फॉर्मेशन होता है। इतनी इंफॉर्मेशन मुझे यहां से मिल गई कि ए एस्टर है, ठीक है। फिर बोल रहा है जो एल्कोहल सी बनता है give white turbidity immediately when treated with anhydrous ZnCl2 concentrate HCl, the organic compound A। ये बोलता है कि जो एल्कोहल बनता है वो लुकास रिएजेंट है, ये वाला एनहाइड्रस ZnCl2 plus HCl जो आगे दिया हुआ है ये वाला है लुकास रिएजेंट। जो पीछे वाले चैप्टर में हमने देखा था कि लुकास रिएजेंट जो थ्री डिग्री एल्कोहल के साथ रैपिडली टर्बिडिटी देता है, इसका मतलब जो एल्कोहल बनेगा वो थ्री डिग्री बनना चाहिए। तो आपसे पूछा है ए, अब देखो मैं इसका करता हूं तो यहां से टूटता है, इधर OH इधर H, तो इसमें ये तो वन डिग्री एल्कोहल है, ये नहीं देगा। यहां से तोड़ूंगा इधर OH और इधर H, तो ये भी वन डिग्री एल्कोहल है, ये भी नहीं देगा। इधर से तोड़ूंगा इधर OH और ये H, ये भी, ये टू डिग्री एल्कोहल है, ये भी नहीं देगा। बट इसको तोड़ूंगा इधर OH और ये H, तो देखो इधर क्या बना है OH, ये कितने डिग्री एल्कोहल हो गया, थ्री डिग्री एल्कोहल, ये रैपिडली टर्बिडिटी देगा, तो आंसर जाएगा वो जाएगा फोर। नाउ हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 47 की, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 47 हमें जो दिया गया है वो ये है, consider the following molecule and statement related to them. दो स्टेटमेंट, दो मॉलिक्यूल आपको दिए हुए हैं, तो ये वाला तो रखेगा इंट्रा मॉलिक्यूलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग और ये वाला रखेगा इंटर मॉलिक्यूलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग। तो हमेशा इंटरमॉलिक्यूलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग डोमिनेट होती है कंपेरेटिव टू इंट्रा, ठीक है। तो अगर मैं बात करूं कि बॉइलिंग पॉइंट की अगर बात करूं तो बी का ज्यादा है ए से, मेल्टिंग पॉइंट की जब बात करूं तो वो भी बी का ज्यादा है ए से, एसिडिटी की बात करें तो एसिडिटी ए की ज्यादा है बी से। ये रीजन आ जाएगा ऑर्थो इफेक्ट, ऑर्थो इफेक्ट के कारण ए की ज्यादा है। अब हमें क्या बोला है कि जहां स्ट्रॉन्ग हाइड्रोजन बॉन्ड होंगी उसको क्रिस्टलाइज होने की टेंडेंसी भी उसकी ज्यादा होगी। तो यहां देखो B is more likely to be crystallize than A, तो ये बात सही है, बी जल्दी क्रिस्टलाइज होगा। क्यों क्रिस्टलाइज होगा? क्योंकि वाटर के साथ इसकी हाइड्रोजन बॉन्डिंग कम रहेगी, अपनी खुद की हाइड्रोजन बॉन्डिंग से जल्दी क्रिस्टलाइज हो जाएगा और ये लेस सोल्यूबल रहेगा। B has higher boiling point than A, ये भी डेफिनेटली है। B dissolve more readily than A in water, तो ये गलत है। बी स्लोली डिजोल्व होगा, डिजोल्व कर रहे हैं हम, क्यों? क्योंकि ये इसका इंटरमोलिकुलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग स्ट्रॉन्ग है, तो वाटर के साथ इसकी हाइड्रोजन बॉन्डिंग बनाने की टेंडेंसी कम हो जाएगी। तो statement A and B are क्या है? ट्रू है। Next, the increasing order of reactivity to the following compound in nucleophilic addition reaction. तो पहले तो इस कंसेप्ट को सीखें कि न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन क्या होती है। कार्बोनिल ग्रुप होता है और इस पे ये न्यूक्लियोफाइल अटैक करता है। ये स्टेप जो होती है वो स्लो और आरडीएस होता है, ये इधर से इधर, और ये जो कार्बन है ना वो इलेक्ट्रोफाइल नेचर का होता है। इस पे जितना ज्यादा इसकी इलेक्ट्रोफिलिसिटी होगी या इस पे जितना ज्यादा पॉजिटिव चार्ज होगा, ये न्यूक्लियोफाइल उतना ही जल्दी अटैक करेगा। तो reactivity of carbonyl compound, reactivity of carbonyl compound, carbonyl compound दो फैक्टर पे डिपेंड करती है। एक फैक्टर है, एक फैक्टर तो है स्टेरिक, स्टेरिक हिंड्रेंस और दूसरा है इलेक्ट्रॉनिक इफेक्ट। ठीक है, स्टेरिक हिंड्रेंस मिनिमम होना चाहिए, मतलब यहां पे स्टेरिक हिंड्रेंस मिनिमम होनी चाहिए, भीड़ कम से कम होनी चाहिए जिससे न्यूक्लियोफाइल यहां अप्रोच कर पाए। ठीक है, स्टेरिक हिंड्रेंस डिक्रीज होगी ना, स्टेरिक एसएच का मतलब स्टेरिक हिंड्रेंस डिक्रीज होगी ना, तो रिएक्टिविटी बढ़ेगी। इलेक्ट्रॉनिक इफेक्ट का मतलब हमें यहां पॉजिटिव चार्ज ज्यादा से ज्यादा लेके आना है, तो ये वाले जो ग्रुप है ना वो इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप होने चाहिए, जहां जो यहां पॉजिटिव चार्ज जनरेट करे जिससे न्यूक्लियोफाइल जल्दी अटैक करे। तो इसका मतलब इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप, तो यहां electronic effect reactivity is directly proportional to electron withdrawing, inversely proportional to electron donating. एक चीज और, एल्डिहाइड जो है ना, aldehyde more reactive than ketone, कीटोन के कंपैरिजन में एल्डिहाइड क्या होते हैं, ज्यादा रिएक्टिव होते हैं, क्योंकि एल्डिहाइड में एक तरफ क्या रहेगा, एच रहेगा, और एच का स्टेरिक हिंड्रेंस लगता नहीं है, जबकि कीटोन में दोनों तरफ क्या रहेंगे, एल्काइल ग्रुप रहेंगे। इनके स्टेरिक हिंड्रेंस के कारण इसकी रिएक्टिविटी कम हो जाएगी। या वैसे देख लो, यहाँ केवल एक इस एल्काइल ग्रुप का प्लस आई लगेगा, इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग लगेगा, यहाँ दो का लगेगा। इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप अगर बढ़ेगा तो रिएक्टिविटी क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। ये तो है इस रिएक्शन का कंसेप्ट। अब अपन क्वेश्चन पे आते हैं, अपन को क्या दिया हुआ है, हमें दिया हुआ है प्रोपेनल एल्डिहाइड है, C H three C H two C O H propanal है। उसके बाद दिया हुआ है बेंजल्डिहाइड, ये भी एल्डिहाइड है, सी ओ एच। उसके बाद प्रोपेनोन, ये वाला कीटोन दिया हुआ है, और ब्यूटोनोन, और ये वाला दिया हुआ है। तो ये दोनों तो क्या हो गए, कीटोन हो गए, और ये दोनों क्या हो गए, एल्डिहाइड हो गए। अब मैंने बोला एल्डिहाइड की रिएक्टिविटी हमेशा कीटोन से क्या होती है, ज्यादा होती है। अब देखो ये एरोमेटिक एल्डिहाइड जब ये इधर से इधर जाएगा तो ये रेजोनेंस से इसकी इलेक्ट्रोफिलिसिटी नेचर कम हो रही है, क्योंकि रिंग के इलेक्ट्रॉन जा रहे हैं तो बाहर से न्यूक्लियोफाइल के अटैक करने की टेंडेंसी कम हो रही है। इन दोनों में से ज्यादा रिएक्टिव कौन है, ये वाला। मतलब मैं बोलूं aromatic aldehyde less reactive than aliphatic aldehyde, ठीक है। तो प्रोपेनल ज्यादा रिएक्टिव है बेंजल्डिहाइड से। फिर इनमें आ जाओ, यहां एक मिथाइल दो इथाइल, ये साइज बड़ा हो गया, यहां साइज छोटा है, यहां मिथाइल मिथाइल का प्लस आई लग रहा है, यहां इथाइल मिथाइल का प्लस आई लग रहा है, प्लस आई यहां ज्यादा लग रहा है, स्टेरिक हिंड्रेंस यहां ज्यादा है, तो ये सबसे लीस्ट रिएक्टिव हो गया। ब्यूटेनॉन सबसे लास्ट में आएगा, पहले प्रोपेनॉन बेंजल्डिहाइड, फिर प्रोपेनल। ऐसा ऑप्शन अगर हम देखेंगे, प्रोपेनॉन भी दिया हुआ है अपन को, प्रोपेनॉन आ गया, तो सबसे ज्यादा रिएक्टिव होगा प्रोपेनल, फिर बेंजल्डिहाइड, फिर प्रोपेनॉन और ब्यूटेनॉन। आंसर जो आएगा वो जाएगा सेकंड। नेक्स्ट, ये देखो, three isomer of A B and C, molecular formula C eight H eleven N N, इसके तीन आइसोमर हैं, ठीक है। तो इस क्वेश्चन को कंपोज कर लेते हैं अपन, जिससे हमारा इजी वे में समझ में आ जाएगा। C eight H eleven N, A B C, तीन आइसोमर हैं। फिर बोला है ए और सी का डायोजोटाइजेशन करता हूं तो पी और क्यू बनता है। फिर हाइड्रोलाइसिस ऑक्सीडेशन, मतलब दो का करूंगा तो हाइड्रोलाइसिस करवाया, ऑक्सीडेशन करवाया, तो आर प्रोडक्ट ऑफ ए से बना और एस प्रोडक्ट ऑफ सी से, सी से एस बना और ए से आर बना, ठीक है। इनका डायजोटाइजेशन करवाता हूं मैं, ए और सी का डायजोटाइजेशन करवाना है।
इसका डाइएजोटाइजेशन करवाना है, डाइएजोटाइजेशन, इसका भी डाइएजोटाइजेशन, तो यहां से बना है P और Q, ठीक है। चलो अब हम बात करते हैं, फिर बोल रहा है R has lower boiling point than S, R का बॉइलिंग पॉइंट जो है वो S से क्या है, कम है। B की रिएक्शन करवा रहा है इससे, ये क्या है, हिंसबर्ग रिएजेंट, हिंसबर्ग रिएजेंट, और ये एल्कली इनसॉल्युबल प्रोडक्ट बना रहा है, रिएक्ट तो कर रहा है बट बेस में इनसॉल्युबल है, तो B तो क्या है, टू डिग्री एमीन है, B क्या है, टू डिग्री एमीन है। R has lower boiling point than S, तो B to degree amine है, हमें आइडेंटिफाई करना है ए बी सी। तो B two degree amine कहां कहां दिया हुआ है, यहां भी दिया हुआ है, यहां भी दिया हुआ है, यहां भी दिया हुआ है, तो ये वाला ऑप्शन तो कैंसिल हो गया, ठीक है। अब मैं इसकी बात करता हूं, जैसे मैं फर्स्ट ऑप्शन को चेक करता हूं, फर्स्ट ऑप्शन को चेक करूं तो ए इसको मानूं और ये सी मानूं, इसकी डाइजोटाइजेशन कराऊंगा तो क्या बन जाएगा, N2 plus Cl minus और ये इथाइल, इसका करवाऊंगा तो भी क्या बनेगा, N2 plus Cl minus और ये इथाइल। अच्छा इसमें ऑर्थो पोर्शन पे है ये लो, और यहां भी इथाइल, ये लो इथाइल यहां भी लग गया। उसके बाद हाइड्रोलाइसिस, हाइड्रोलाइसिस से OH ग्रुप जनरेट हो जाएगा, हाइड्रोलाइसिस करवाओगे तो OH ग्रुप जनरेट हो जाएगा, फिनोल में कन्वर्ट हो जाएगा, या हाइड्रोलाइसिस करवाया तो H plus चला जाएगा, बेंजीन बन जाएगा। फिर ऑक्सीडेशन करवाया है तो ऑक्सीडेशन में ये भी COH में जाएगा और ये भी COH में जाएगा। तो जैसे ही आप इसका हाइड्रोलाइसिस कराओगे तो यहां से बनेगा ये वाला OH CH2 CH3 और यहां से बनेगा OH CH2 CH3। अब इसका ऑक्सीडेशन करवाओगे, ऑक्सीडेशन, तो यहां OH COH बनेगा, इसका ऑक्सीडेशन कराओगे तो भी क्या बनेगा, OH और ये COH। ये वाला कौन सी बॉन्डिंग रखेगा, इंटर, और ये वाला कौन सा रखेगा, इंट्रा। क्लियर। अब इंटर और इंट्रा में अगर हम बात करें तो ये बोल रहा है कि R has lower boiling point than S, तो इसका बॉइलिंग पॉइंट इससे कम है, तो अपना सेट हो रहा है, फर्स्ट ऑप्शन पूरी तरह सेट हो रहा है, आंसर जाएगा फर्स्ट। वापस से बता देता हूं मैं एक बार और क्लियर कर देता हूं। देखो कुछ करवाया कुछ नहीं है, इसके तीन आइसोमर कौन से लिए हैं, एक तो लिया ये वाला, इसको माना इसने ए, NH2 CH3, इसको माना ए, और ये वाला जो है NH2 ET, इसको माना बी। इसका डाइएजोटाइजेशन करवाया, डाइएजोटाइजेशन, और इसका भी डाइएजोटाइजेशन, एजोटाइजेशन, तो ये भी कन्वर्ट हुआ N2 plus Cl minus में, और ये भी कन्वर्ट हुआ N2 plus Cl minus में। फिर इसका हाइड्रोलाइसिस करवाया, इसका हाइड्रोलाइसिस करवाया, इनका हाइड्रोलाइसिस करवाया, तो दोनों में ही केस में ए से जो प्रोडक्ट बनाना वो बना OH और ये इथाइल, और इससे जो प्रोडक्ट बनेगा B से वो बन जाएगा OH और ये इथाइल। फिर इनका करवाया ऑक्सीडेशन, ऑक्सीडेशन करवाया तो यहां भी ये भी COH में, OH COH में, और ये भी OH COOH में। अब देखो ये अभी पीछे क्वेश्चन सोल्व करवाया मैंने, इन दोनों की बात की है वहां पे, तो उसी के कंसेप्ट पे हो जाएगा, ठीक है। Next, the compound A in the following reaction, इस रिएक्शन में कंपाउंड ए क्या है, ठीक है। तो देखो इधर ए की रिएक्शन देखो, ये जो प्रोडक्ट है ना, ए की रिएक्शन करवाई इससे तो बी बना, बी की रिएक्शन कराई सी प्लस बी की रिएक्शन कराई ओजोन से और जिंक H2O से, तो सी और डी बना। ये कंसंट्रेट सी की रिएक्शन कंसंट्रेट H2O से करवाई तो एक तो ये बना और एक ये बना। तो सी क्या है, सी क्या है, तो यहां रिएक्शन हुई है कैनिजारो, कैनिजारो रिएक्शन हुई है, तो जो सी है ना वो है बेंजिल्डिहाइड। फिर डी की रिएक्शन करवाई इससे बेस से, और ये अल्फा बीटा अनसेचुरेटेड कार्बोनिल, ठीक है, ये है प्रोडक्ट ऑफ एल्डोल। किसका प्रोडक्ट है, प्रोडक्ट ऑफ एल्डोल। तो इसको एल्डोल में देखो यहां से तोड़ो, इधर O इधर H2, तो D जो है वो है CH3CO CH3। इसकी करवाई एल्डोल तब ये बन गया, इसकी करवाऊं मैं कैनिजारो तो ये दोनों बनेंगे ऑक्सीडेशन एंड रिडक्शन। तो मेरे पास C आ गया, D आ गया, जो ओजोनोलाइसिस करवाने पर बन रहा था किससे, B से। तो C और D की मैं आइडेंटिफिकेशन कर चुका हूं। नेक्स्ट आगे चलते हैं, अपने पास C तो जो आया वो ये वाला आया, और डी आया ये वाला, और ये दोनों बने थे किससे? बी से, ये सी और ये डी। बी से कब रिएक्शन करवाई? ओजोन जिंक H2O। वापस बी में आ सकते हो क्या? जी हाँ आ सकते हैं, ये दोनों ऑक्सीजन हटा दो तो बी आपका ये था, ये बी था। देखो ऑक्सीजन ऑक्सीजन ये बन जाएगा, ये आपका प्रोडक्ट आया बी। अब बी किससे बना है? बी बना डिहाइड्रेशन ऑफ एल्कोहल, एल्कोहल का आपने डिहाइड्रेशन करवाया है। पीछे देखें, बी बना है यहां से, पहले ग्रिग्नार्ड रिएजेंट से फिर कंसंट्रेट H2SO4 की रिएक्शन करवाई तो डिहाइड्रेशन हो गया, तो यहां से ऐसे आया है ये, ये था PHCOCH3। मेरी बात समझ में आ रही है? या फिर मैं ले लूं भाई एक CH3 तो ग्रिग्नार्ड रिएजेंट का है ना, PHCH2COCH3, इसकी रिएक्शन करवाई CH3MgBr से, ये यहां से यहां और ये यहां से यहां, क्या बना PHCHOH CH3 और CH3, और इससे मैंने कंसंट्रेट H2SO4 heat डाला तो ये H2 बाहर हो गया, तब ये बन गया। तो हमसे पूछा है कि ए क्या है, तो ए ये वाला प्रोडक्ट है जिसका नाम है, ये वाला प्रोडक्ट है फिनाइल एसीटोन। ऐसा ऑप्शन आपने चेक करना है। देखें फिनाइल एसीटोन ये रहा, second is correct answer. Next, An organic compound A molecular formula C10H20O2 was hydrolyzed with dilute sulfuric acid H2SO4 से करवाया है। Give a carboxylic acid B और एल्कोहल C, तो ये क्या है फिर? एस्टर है भैया, ये फिर एस्टर है। ऑक्सीडेशन ऑफ C, जो एल्कोहल बना है C, उसका ऑक्सीडेशन कराते हैं C C R O three H two S O four से, तो produce B। Which of the following structure are not possible for A? बोल रहा है कि जब C जो बनेगा एल्कोहल उसका ऑक्सीडेशन कराऊंगा तो B बनना चाहिए। तो एक एक ऑप्शन को यहां चेक करना पड़ेगा, ठीक है। तो एक एक ऑप्शन को हम चेक करते हैं।
इसका करवाऊंगा तो यहां क्या बॉन्ड है, यहां ये बॉन्ड है सी एच थ्री का whole thrice C, C O O C H two C C H three और ये C H three C H three, यहां से टूटेगा ओ एच और ये एच। अब यहां जो बना ना उसका C R O three H two S O four से ये बनना चाहिए, तो डेफिनेटली बनेगा, क्योंकि ये जो सी एच टू ओ एच है ना, ये वाला सी एच टू ओ एच, ये C H two O H convert हो जाएगा किसमें, सी ओ एच में, और ये सेम बन जाएगा, तो ये तो सही है। ऐसे इसको तोड़ूंगा तो इधर से क्या बनेगा, इधर तो बन जाएगा सी सी और ये सी और ये सी ओ एच, और इधर बन गया ये सी, ये सी और ये सी और इधर सी एच टू ओ एच। इसकी रिएक्शन करवाओ किससे, C R O three H two S O four से, तो ये सी एच टू ओ एच किसमें चला जाएगा, सी ओ एच में चला जाएगा, सेम बन जाएगा, तो सेकंड भी आ जाएगा। इसके बाद इसकी बात करूं तो ये टूटेगा यहां से, इधर तो बना कार्बन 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 ओ एच, उधर बना C O H, C H two C H C H three और ये सी एच थ्री। अब ये टू डिग्री अल्कोहल है, इसको C R O three H two S O four से लेके जाओगे तो क्या बनेगा, कीटोन बनेगा, कार्बोक्सिलिक एसिड बनेगा ही नहीं। तो ए ये वाला पॉसिबल नहीं है। इसमें बात करूंगा तो इसमें भी बन जाएगा, तो आंसर जो जाएगा वो जाएगा थर्ड is correct answer. क्या आंसर जाएगा, थर्ड जाएगा। हमसे पूछा है कि स्ट्रक्चर are not possible और ए, तो इसमें तो बन जाएगा भाई, यहां सी ओ एच आएगा, इधर सी एच टू ओ एच आएगा, वो ऑक्सीडाइज हो जाएगा सी ओ एच में, तो थर्ड इसका आंसर आएगा। अच्छा क्वेश्चन, बेहतरीन क्वेश्चन है। Next, the increasing order of the following compound towards HCN addition. तो एचसीएन एडिशन में मतलब क्या हुई है, न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन। कौन सी रिएक्शन हुई है, न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन। तो अभी बताया था, ये एल्डिहाइड है, यहां भी एल्डिहाइड है, यहां भी एल्डिहाइड है, यहां भी एल्डिहाइड है, ठीक है। ये मेटा पे है, इसका माइनस आई लगेगा, इसका माइनस आर लगेगा, इसका प्लस आर लगेगा, इसका माइनस आई लगेगा। और रिएक्टिविटी जो है ना, minus R minus H minus I plus R plus H plus I के इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू। तो सबसे ज्यादा रिएक्टिव सेकंड हो गया क्या, फिर माइनस आई यहां भी, माइनस आई यहां भी, किसका ज्यादा माइनस आई लगता है, एनओ टू का, तो फिर फोर्थ हो गया क्या, फिर थर्ड फर्स्ट हो गया क्या, और सबसे लास्ट में कौन होगा, थर्ड सबसे कम रिएक्टिव, सेकंड मोस्ट रिएक्टिव, फिर फोर्थ, फिर फर्स्ट, थर्ड, मतलब fourth is correct answer. Next, ये जो है ना, ये वाला, ये है DIBAL, di iso butyl aluminium hydride. तो पहले साइनाइड का रिडक्शन करेगा, डाइबल एच इमीन बनाएगा, ये इमीन बनेगी, इसका हमने हाइड्रोलाइसिस करवाना है, तो यहां से टूटेगा OH OH H H, इधर तो बन जाएगा एल्डिहाइड और इधर बन जाएगा NH3। ऑप्शन चेक करें, ऐसा कहीं है क्या आपके पास? Third is correct answer. Next, ये भी अच्छा क्वेश्चन है, अच्छा बेहतरीन क्वेश्चन है। KOH aqueous, OH minus attacking species है, SN2 मैकेनिज्म होगी, अटैक करेगा, Br को क्या कर देगा, बाहर कर देगा। तो पहला जो कंपाउंड बनेगा ना वो ये वाला बनेगा, Br, ये CH2, ये ये और यहां आ गया OH, और ये कितने डिग्री अल्कोहल है, वन डिग्री अल्कोहल। इसकी रिएक्शन करवाई है CrO3H plus से, क्या है ये, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। क्या है, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। और इसको किसमें ऑक्सीडाइज कर देगा, एल्कोहल में ऑक्सीडाइज कर देगा Br। और यहां से आपके पास मेटा पोर्शन से ये वाला, ये वाला, ये वाला, और ये बन जाएगा COH। उसके बाद दिया हुआ है H2SO4 heat, H2SO4 heat, क्या H2O को बाहर निकालेगा क्या ये? तो यहां से जब H2O को बाहर निकालेगा ना ये वाला, तो यहां पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा और ये क्या बन जाएगा, इलेक्ट्रोफाइल, और ये हो जाएगी इंट्रामोलिकुलर एरोमेटिक इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन। और ये घूम के, ये ऑर्थो पैरा डायरेक्टिव है, ये ऑर्थो डायरेक्टिव हो गया, तो ये घूम के यहां क्या कर जाएगा, अटैक कर जाएगा। और फाइनली प्रोडक्ट जो आएगा ना वो ये आएगा, ये बी आर एजिट रह गया, ये सी एच टू, ये सी एच टू, ये सी एच टू, ये डबल बॉन्ड ओ और ये अटैक। ऐसा ऑप्शन हमें चेक करना है। बी आर की पैरा पोर्शन पे सी डबल बॉन्ड ओ आना चाहिए, बी आर की पैरा पोर्शन पे सी डबल बॉन्ड ओ आना चाहिए, वो है थर्ड में, तो थर्ड इज करेक्ट आंसर। देखो one two three one two three. Next, ये भी सिंपल सा क्वेश्चन है, B R two H mu free radical substitution. ध्यान रखें बी are to base नहीं है, हाफमान ब्रोमेमाइड नहीं होगी, ये बेसिक और ये यहां पे बी आर आ जाएगा और पहला प्रोडक्ट जो बनेगा वो बनेगा सी ओ एन एच एच, ये बी आर और ये सी एच थ्री। ये रिएक्शन हुई है B R two H mu से और ये फ्री रेडिकल सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन। फिर आपको बेस दिया हुआ है के ओ एच, ये दिया हुआ है बेस, ये इस एच को हटाएगा, यहां नेगेटिव चार्ज आएगा और ये इंट्रामोलिकुलर सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन हो जाएगी। कौन सी रिएक्शन हो जाएगी? इंट्रामोलिकुलर सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन हो जाएगी और ये बन जाएगा सी ओ एन एच, ठीक है, इधर से ये सी एच थ्री और ये बाहर, ठीक है। ऐसा प्रोडक्ट हमें देखना है, ऐसा प्रोडक्ट हमें मिल रहा है थर्ड में, तो third is correct answer. Next, ये लो, ये दिया हुआ है पिरिडीन, कौन सी रिएक्शन है? एसाइलेशन। तो स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियोफाइल कौन है भाई? यहां पे ये है ना C H three C O C O C H three, और इधर से आपके पास एन एच है और ओ एच है। ये, ये भी अटैक कर सकता है, ये यहां से यहां, ये यहां से यहां, और इसको बाहर कर सकता है, ये भी अटैक कर सकता है, ठीक है। ये वाला स्ट्रॉन्ग क्या है? न्यूक्लियोफाइल। स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियोफाइल कौन है? नाइट्रोजन। जो बड़ा है वो बेटर न्यूक्लियोफाइल है, ठीक है, लार्जर साइज बेटर न्यूक्लियोफाइल। तो ऑक्सीजन और नाइट्रोजन में ज्यादा लार्ज साइज किसका? नाइट्रोजन का। लेफ्ट टू राइट जाते हैं तो साइज स्मॉल होती है। तो अटैक कहां से होगा? क्योंकि एक ही इक्विवेलेंट दिया हुआ आपको, तो अटैक कहां से होगा? नाइट्रोजन से अटैक होगा, और यहां से अटैक, ये यहां से यहां, ये यहां से यहां और ये बाहर। और फाइनली और दिखाओ ना, तो ये तो फाइनली क्या बन जाएगा? ओ एच, ये वाला, ये एन एच और ये C O C H three. Acylation कहां दिया हुआ है ऐसा option? First, first is correct answer. Next, ये लो, the test performed in compound X and their inferences are. कोई कंपाउंड अक्स है जिसके टेस्ट दिए टू फोर डीएनपी टेस्ट, तो कलर्ड प्रेसिपिटेट आता है, इसका मतलब कार्बोनिल ग्रुप प्रेजेंट, इसका मतलब उसके पास कार्बोनिल ग्रुप है, इसमें भी है, इसमें भी है, इसमें भी है, इसमें नहीं है, तो ये कैंसिल आउट हो जाएगा। आइडोफॉर्म टेस्ट देता है येलो प्रेसिपिटेट, तो मतलब C O C H three skeleton present, ये रहा, इसमें, इसमें नहीं है, इसमें नहीं है, तो ये आ गया। फिर है एजोडाई टेस्ट, एजोटाई टेस्ट कौन देता है? Phenol plus diazonium salt, basic medium, N N methyl aniline, dimethyl aniline plus diazonium salt. ये हेलोफॉर्म तो समझ में आएगी गया। आगे बताऊं ये कैसे देगा, ये इसकी रिएक्शन कराऊंगा P H N two plus C L minus से, तो इसकी पैरा पोर्शन से कौन सी रिएक्शन हो जाएगी? कपलिंग रिएक्शन हो जाएगी। कौन सी? कपलिंग। नेक्स्ट सिंपल सा है, सिंपल कंपाउंड है और आपको दिया हुआ था major product in the following reaction, dilute NaOH, alpha hydrogen having carbonyl, कौन सी रिएक्शन देते हैं? एल्डोल। अब हमें पता है दो डिफरेंट दिए हुए हैं, तो न्यूक्लियोफाइल उसका बनाना है जो लेस रिएक्टिव है, मतलब अटैक उस पे करवाना है, इलेक्ट्रोफाइल उसका बनाना है जो मोर रिएक्टिव है। तो ये एल्डिहाइड, ये कीटोन, ये मोर रिएक्टिव, तो इसका तो बनाओ इलेक्ट्रोफाइल और इसका बना दो न्यूक्लियोफाइल। तो सिंपल सा कंसेप्ट हो जाएगा। C H three dilute N A O H दिया हुआ आपको, C H three C O H, और ये कैसे रिएक्ट करेगा? C H two H C O और ये पी एच, ये यहां चला जाएगा और ये यहां आ जाएगा। C H three C O H C H two C O P H. देखो बीटा हाइड्रोक्सी कार्बोनिल है क्या, जो कि प्रोडक्ट है किसका? एल्डोल का। देखें आप ऐसा C H three C H O H C H two C O P H, second is correct answer. Next.
NaBH4 और MEOH, NaBH4 do not reduced ester, ester को रिड्यूस नहीं करता है, एस्टर को रिड्यूस नहीं करता है, carboxylic acid, double bond, anhydride, amide, इनको रिड्यूस नहीं करता है। तो ये तो क्या हो गया, एस्टर। केवल किसको रिड्यूस करेगा, कार्बोनिल कंपाउंड को रिड्यूस करेगा। तो यहां पे ये, ये एजिट रह गया, यहां रिडक्शन हो गया, डबल बॉन्ड एजिट रह गया। Fourth is correct answer. Next, which dicarboxylic acid in presence of dehydrating agent is least reactive to give anhydride? कि कौन सा डाइकार्बोक्सिलिक एसिड, तो एनहाइड्राइड एक अप्रोप्रिएट रिंग बननी चाहिए, स्टेबल बननी चाहिए। तो जैसे मैं यहां डिहाइड्रेटिंग एजेंट, जैसे मैंने ले लिया पी फोर ओ टेन ले लिया, ये डिहाइड्रेटिंग एजेंट होता है, ये वाला यूज में लेते हैं। तो इसमें पी फोर ओ टेन डालूंगा ना, तो यहां से एच टू बाहर हो जाएगा और ये बन जाएगा एनहाइड्राइड। इसमें भी पी फोर ओ टेन डालूंगा तो ये एच टू बाहर हो जाएगा और यहां से भी क्या बन जाएगा, एनहाइड्राइड। इसमें पी फोर ओ टेन डालूंगा तो यहां से एच टू बाहर हो, एक दो तीन चार, ये वन टू थ्री और ये फोर, फिर ये सी डबल बॉन्ड ओ, फिर ये सी डबल बॉन्ड ओ, उसके बाद बीच में क्या आएगी, ऑक्सीजन। तो देखो one two three four five six seven, seven member ring बन रही है, लीस्ट स्टेबल। तो सबसे लीस्ट रिएक्टिव भी कौन सा रहेगा, थर्ड ही रहेगा, स्टेबल नहीं बन रही है। इसमें एच टू बाहर, तो यहां कितने मेंबर बनेगी, वही फाइव मेंबर। तो सबसे लीस्ट रिएक्टिव कौन है, तो वो आएगा third. Next, the decreasing order of EG of alkaline hydrolysis for the following compound, following esters. Alkaline hydrolysis, तो पहले एल्कलाइन हाइड्रोलाइसिस हम पढ़ें। देखो क्या होता है, एस्टर होता है ना, एस्टर, इसमें जो OH माइनस होता है बेस का, ये एल्कलाइन, मतलब NaOH लिख दो, KOH लिख दो, ये OH माइनस अटैक करता है।
तो या, और फिर ये यहां से यहां जाता है, तो पहले बनता है ये वाला सी ओ माइनस, इधर ओ एच और ये ओ आर, फिर ये जाता है, इसको क्या कर देता है, बाहर कर देता है। तो इसकी रिएक्टिविटी जितनी ज्यादा होगी ना, रेट ऑफ रिएक्शन उतना ही ज्यादा होगा। या फिर मैं बोल दूं reactivity is directly proportional to minus R minus H minus I, inversely proportional to plus R plus H और प्लस आई। ये वाला कंसेप्ट भी लगा सकते हैं। अब देखो क्वेश्चन में हमें क्या दिया हुआ है, इसमें इस Cl का क्या लगेगा, माइनस आई, ये सिंपल हो गया। इसमें NO2 का क्या लगेगा, माइनस आर, यहां क्या लगेगा, प्लस आर. तो सबसे ज्यादा रिएक्टिव कौन हो गया, थर्ड। फिर माइनस आई वाला हो गया क्या, सेकंड, फिर फर्स्ट, और सबसे लेस रिएक्टिव कौन हो गया, फोर्थ। तो second is more reactive, third सबसे ज्यादा रिएक्टिव है, NO2 का माइनस आर, थर्ड यहां है, third second first fourth, third is correct answer. Next, ये कन्वर्जन करना है C H three C H C H C H C H three, इसको कन्वर्ट करना है इसमें, मतलब इसमें C H three C H double bond C H C H two C H C H two, इसको लेके जाना है आपको C H three C H double bond C H C H two और ये सी ओ एच। तो पहले देखो वन टू थ्री फोर फाइव six, इसमें सिक्स कार्बन है और यहां कितने हो गए, फाइव, मतलब ये कार्बन कम करना है। टोलेंस रिएजेंट एल्कोहल का ऑक्सीडेशन नहीं करता। आई टू एन ए ओ एच क्या है, हेलोफॉर्म, तो हेलोफॉर्म डलवाऊंगा ना तो आई टू एन ए ओ एच, पहले इस एल्कोहल का ऑक्सीडेशन होगा, C H three C H double bond C H C H two C O C H three बनेगा। अब ये आई टू और एन ए ओ एच के साथ रिएक्ट करेगा तो इसका तो बना दोगे तुम हेलोफॉर्म सी एच आई थ्री, और इधर जो बनेगा ना इसका बनेगा salt C H three double bond C H C H two और ये सी ओ एच। तो हम हेलोफॉर्म से इसको चेंज कर सकते हैं। नेक्स्ट N A B H four, ठीक है, रिड्यूस एल्डिहाइड कीटोन Carbon nitrogen double bond मतलब इमीन, इनको रिड्यूस करता है। तो इसका रिडक्शन होगा और इसका रिडक्शन होगा, तो उधर भी H जुड़ जाएगा, NH, फिर यहां भी H, फिर ये, ये, ये और ये OH और यहां भी H। तो ऐसा ऑप्शन अगर हम देखेंगे तो कहां हमें ऐसा ऑप्शन दिया हुआ, डबल बॉन्ड रिड्यूस नहीं होगा। ऐसा ऑप्शन हमारे पास ये वाला रहा, ये डबल बॉन्ड एजिट रहेगा। Second is correct answer. Next now हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 64 की। आपको एक बेस गिवन है O माइनस ई टी और Na प्लस, ये H एसिडिक नेचर की है, इसको हटाएगा तो यहां नेगेटिव चार्ज आ जाएगा न्यूक्लियोफाइल, और ये घूम के इस पे क्या कर जाएगा अटैक, और ये यहां से यहां। तो पहला जो प्रोडक्ट बनेगा ना, ये इंट्रामोलिकुलर एल्डोल टाइप रिएक्शन हो गई, ये लो इधर आ गया O माइनस, इधर आपके पास ये CH2, ये C डबल बॉन्ड O, फिर ये वाला कार्बन इधर से जुड़ गया, और इधर कौन लगा हुआ है CH2 CO ET, और यहां पे क्या सप्लाई हो जाएगा, H सप्लाई हो जाएगा। ये लो, अब आगे हीट दिया हुआ है तो यहां से OH और यहां से H2O बाहर हो जाएगा, और फाइनली प्रोडक्ट जो बनेगा वो ये वाला बन जाएगा। ठीक है, डबल बॉन्ड O, ये, ये, और इधर से आ गया आपके पास CH2 COET। तो ऑप्शन जो जाएगा वो जाएगा थर्ड। अब आंसर भी आप देख सकते हो कि क्या हुआ, यहां से बेस गया, न्यूक्लियोफाइल बना, यहां से न्यूक्लियोफाइल ने यहां अटैक किया और ये इंट्रामोलिकुलर एल्डोल कंडेंसेशन रिएक्शन हो गई, इंट्रामोलिकुलर एल्डोल कंडेंसेशन रिएक्शन हो गई। इसका अल्फा हाइड्रोजन इस पे अटैक कर गया OH, और यहां से आप डायरेक्ट भी करा सकते हो H2 और ये H2 बाहर करके भी कर सकते हो। Next, in aromatic compound A having molecular formula C7H6O2 on treating with aqueous ammonia and heating form compound B. Aqueous ammonia के साथ रिएक्शन करवाओगे तो कंपाउंड B बनाएगा। Compound B on reaction with molecular bromine and potassium hydroxide, मतलब ये वाला Br2 प्लस KOH, ठीक है। तो एन ऑर्गेनिक कंपाउंड है, ये वाला रिएक्ट करेगा तो ये वाला reaction provide compound C having molecular formula C6H7N, ये फॉर्मूला हो गया ये वाला।
ठीक है, तो कोई कंपाउंड है, ओके, स्ट्रक्चर ऑफ ए, ये सिंपल सा क्वेश्चन है, इस ये कंपाउंड हो गया। देखो NH3 acid base reaction acid base, तो पहले बनेगा ये वाला CO minus NH4 plus, heat किया तो H2O बाहर हो जाएगा और बन जाएगा क्या, एमाइड। फिर इसकी रिएक्शन किससे करवाई, इसकी रिएक्शन करवाई KOH plus Br2 से। कौन सी रिएक्शन, होपमान ब्रोमेमाइड। कौन सी रिएक्शन, होपमान ब्रोमेमाइड। तो ये CO गायब हो जाएगा और ये वाला बन जाएगा, ये इसका फॉर्मूला आ गया। तो आंसर जो जाएगा वो जाएगा fourth. Next, nickel H2 और डाइबल। देखो निकिल H2 है ना, रिड्यूस साइनाइड, किसको रिड्यूस करता है, साइनाइड को रिड्यूस करता है। डू नॉट रिड्यूस एस्टर, ये एस्टर को क्या नहीं करता है, रिड्यूस नहीं करता है। तो साइनाइड को रिड्यूस करेगा। इधर दिया हुआ है DIBAL reduced ester in aldehyde, aldehyde को, एस्टर को रिड्यूस करता है किसमें, एल्डिहाइड से। तो ये वाला तो इसको लेके जाएगा एल्डिहाइड में और ये वाला लेके जाएगा इसको एमीन में। तो पहला कंपाउंड जो बनेगा ना वो ये बनेगा COH, इधर, क्योंकि यहां से टूटेगा H और OH, और साइड में क्या बन जाएगा EtOH। इधर बन जाएगा CH2 है और ये CH2N और ये H2। फिर ये इंट्रामोलिकुलर रिएक्शन हो जाएगी 1 डिग्री एमीन की किसके साथ, कार्बोनिल के साथ, एमीन की कार्बोनिल के साथ इमीन बन जाएगा। और फाइनली जो प्रोडक्ट आ जाएगा आपके पास, वो जो प्रोडक्ट आएगा इधर से तो आपके पास कार्बन बचा, इस पे हाइड्रोजन बच गया, इधर आपके पास डबल बॉन्ड N आ गया, फिर CH2 आ गया और उसके बाद फिर CH2 आ गया। ऐसा ऑप्शन अगर हम चेक करेंगे तो ये 1 2 3 4 5, 1 2 3 4 5 6, 6 मेंबर रिंग साइड में बननी चाहिए, डबल बॉन्ड NH आपके पास आना चाहिए। तो fourth is correct answer. Next, LiLH4 excess में दिया हुआ है, ठीक है, NO2 को रिड्यूस कर देगा किसमें, NH2 में, इसको रिड्यूस कर देगा किसमें, यहां H और यहां H, डबल बॉन्ड को नहीं करेगा, इसको किसमें ले जाएगा, CH2OH में। तो ये बन जाएगा इधर ठीक है, C H two O H N H two double bond azide O H C H three और ये एच। ऐसा ऑप्शन चेक कर ले भैया, कहां पे आपको नजर आ रहा है? ऐसा ऑप्शन आपको नजर आ रहा है यहां पे, fourth is correct answer. Next, a compound X on treatment with Br2NaOH provide C3HN9, मतलब CH3 CH2 CH2 NH2 किससे बना? Br2 और KOH से। और ये कार्बिल एमीन टेस्ट दे रहा है तो ये वन डिग्री है। CHCl3KOH carbyl amine test, ये बन जाएगा CH3 CH2 और ये NC। अक्स जो रिएक्ट कर रहा है तो ये एक हाफमान ब्रोमेमाइड है। कौन सी रिएक्शन है? हाफमान ब्रोमेमाइड। तो यहां फिर ये वाला है C H three C H two C H two C O N H two. हमें पता है इसमें क्या गायब होता है, ये सी ओ गायब हो जाएगा, ये सी ओ गायब हो जाएगा और ये बन जाएगा। तो चार कार्बन का एमाइड होना चाहिए और वो हमारे पास फर्स्ट में ही है, तो first is correct answer. Next, the increasing order of reactivity of the following compound towards reaction with alkyl halide directly. In compound की रिएक्टिविटी एल्काइल हैलाइड के साथ करवानी है, तो एल्काइल हैलाइड ये वाला है और ये इसके पास भी लोन पेयर है, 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 ठीक है। तो एल्काइल हैलाइड के साथ अगर ये रिएक्ट करेगा तो ये बाहर होगा, मतलब ये with alkyl halide, with alkyl halide act as a nucleophile. किसका काम करेंगे? न्यूक्लियोफाइल का काम करेंगे। अब सबसे बोला है सबसे स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियोफाइल जो होगा वो सबसे फास्ट रिएक्ट करेगा। तो ये एमाइड है, लोन पेयर डिलोकलाइज हो रहे हैं, इसके लोन पेयर दोनों तरफ डिलोकलाइज हो रहे हैं, इसके लोन पेयर भी डिलोकलाइज हो रहे हैं, इसका क्या लग रहा है? माइनस are लग रहा है, यहां इसके लोन पेयर भी क्या हो रहे हैं? डिलोकलाइज हो रहे हैं। तो यहां पे देखो amide less nucleophile than amine, तो मतलब ये ज्यादा स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियोफाइल है एमाइड के कंपैरिजन में। अब इनमें सीएन का माइनस are लग रहा है तो वो इलेक्ट्रॉन को खींच रहा है, एल्किल हैलाइड पे अटैक नहीं करने दे रहा, तो इनमें सबसे ज्यादा रिएक्टिव होगा डी फिर सी। अब इसमें दोनों तरफ डिलोकलाइज हो रहे हैं, इसमें एक तरफ डिलोकलाइज हो रहे हैं, इजी में अटैक कौन करेगा? ए कर जाएगा और उसके बाद आ जाएगा B. D C A B, D C A B, D C A B, second is correct answer. Next, ये बोल रहा है in the following reaction acetaldehyde और एल्कोहल रिएक्ट कर रहा है और एसिटेल बना रहा है, ठीक है। तो यहां देखो एल्डिहाइड काम करता है इलेक्ट्रोफाइल का और एल्कोहल करता है न्यूक्लियोफाइल का, ऐसी रिएक्शन होती है CO, ठीक है, और ये एल्कोहल, तो ये यहां से यहां जाता है, ये यहां से यहां, और ये H इधर शिफ्ट हो जाता है। तो ये कर रहा है काम किसका, इलेक्ट्रोफाइल का, और ये काम कर रहा है न्यूक्लियोफाइल का। अब ये एल्डिहाइड दिया हुआ है और ये एल्कोहल दिया हुआ, बोला कि द Best कॉम्बिनेशन, इनमें से Best कॉम्बिनेशन किसका होगा, किसका Best कॉम्बिनेशन रहेगा। अब यहां पे HCHO और टर्शियरी ब्यूटाइल ऑक्साइड और ये वाला CH3 COH और MEOH। अब हमें क्या कर लेना है, हमें लेना है कि सबसे Best कॉम्बिनेशन किसका रहेगा, हमसे ये पूछा है, जिससे हमारे पास यील्ड, अच्छी यील्ड आए। चार कंपाउंड आपको दिए हुए हैं, किसका देखो, पहले C H three C H O M E H का रहेगा, H C O H tertiary butyl का रहेगा, या C H three C O H tertiary butyl का रहेगा, या H C O H M E O H का रहेगा। इन दो, ये इलेक्ट्रोफाइल है तो इन दोनों में ज्यादा रिएक्टिव कौन, एल्डिहाइड। तो डेफिनेटली एल्डिहाइड आपके पास आना चाहिए, एल्डिहाइड आना चाहिए, एल्डिहाइड, और इधर से होना चाहिए स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियोफाइल। तो एल्डिहाइड और स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियोफाइल कौन बनेगा, MEOH आपके पास बन जाएगा। तो इस बेस पे अगर हम इसका आंसर देखें ना कि सबसे बेटर कौन सा रहेगा, तो उससे हमें पता लगता है Best यील्ड हमें लेनी है, तो Best यील्ड किससे आएगी। ये तो हो गया स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोफाइल और ये हो गया स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियोफाइल, ये हो गया स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियोफाइल। भाई इसके पास इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज्यादा होनी चाहिए ना, तो ये प्लस आई वाले ग्रुप लगा दिए तो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज्यादा हुई तो इसकी न्यूक्लियोफिलिसिटी बढ़ गई, तो Best कॉम्बिनेशन इन दोनों का रहेगा। तो ऐसा ऑप्शन हमारे पास दिया हुआ है सेकंड में, तो second is correct answer. Next ये दिया हुआ है in the following reaction product A and B are, A और बी क्या है, तो यहां भी इंट्रामोलिकुलर क्या हुई है, एल्डोल। हाइड्रोलाइसिस हीट दिया हुआ है, एल्डोल कंडेंसेशन हुआ है, तो इसका न्यूक्लियोफाइल बनाओ और इस पे क्या करवा दो, अटैक करवा दो। तो देखो इधर C डबल बॉन्ड ओ और ये सी एच एच टू, इधर पास वाले कार्बन पे दो सी एच थ्री, ये सी एच टू, ये सी एच टू, ये सी डबल बॉन्ड ओ और ये एच। इसका मैं बनाऊंगा न्यूक्लियोफाइल और इसका बनाऊंगा मैं इलेक्ट्रोफाइल। जिसका न्यूक्लियोफाइल बनते उसका एच और इसका ओ, ये बाहर हो जाएंगे। तो फाइनली जो प्रोडक्ट आएगा ना, डबल बॉन्ड ओ, ये सी एच, ये डबल बॉन्ड ओ, ये एच, ये कार्बन, ठीक है, एच लगाया, उसके बाद कार्बन, उसके बाद कार्बन, और ये यहां से बॉन्डेड हुआ और दो मिथाइल यहां पे जुड़ गए हैं। तो आपसे ए और बी दोनों पूछा है, ए भी पूछा है, बी भी पूछा है, तो चलो सिस्टमेटिक ढंग से कर देते हैं। पहला प्रोडक्ट जो बनेगा ना सी एच थ्री, ये वाला डबल बॉन्ड ओ और ये एच, ये वाला ये compound C H three C O, C H three हो गया, सी ओ हो गया, दो सी एच थ्री हो गए, फिर एक सी एच टू, फिर दूसरा सी एच टू, तो यहां दो कार्बन आ गए। ये लो, बेस आएगा, इस एच को हटाएगा, ये यहां से यहां, ये यहां से यहां और ये यहां से यहां, तो ये बन जाएगा ए सी एच टू, ये सी, ये ओ एच, ये एच, डबल बॉन्ड ओ, ये सी एच थ्री, ये वाला, ये वाला, और इधर से अटैक हुआ है, ये लो। अब इसको सही करके लिखूंगा तो ये one two three four five six, six member ring है। इसको सही करके लिख देते हैं अपन, देखते हैं क्या बनता है। इधर तो हो गया डबल बॉन्ड ओ, उसके पास वाले कार्बन पे ये ओ एच, और इधर से डबल बॉन्ड ओ के पास वाले कार्बन पे दो मिथाइल ग्रुप।
फिर हीट किया तो ये तो हो गया ए, हीट करूंगा तो ये H2O बाहर हो जाएगा और ये बन जाएगा। भाई सेम कंसेप्ट पे कई क्वेश्चन आ चुके हैं तो बार बार समझाने का कोई मतलब नहीं होता। ऐसा ऑप्शन आपको देखना है कि ऐसा ऑप्शन आपके पास कहाँ है, तो ऐसा ऑप्शन मेरे पास आ रहा है फर्स्ट पे, तो first is correct answer. Next, ये कंपाउंड है, the major product of the following reaction, इस रिएक्शन में मेजर प्रोडक्ट क्या बनेगा ये पूछा हुआ है, ठीक है। तो यहां पे ये डाइएजोटाइजेशन होगा, सारे कलर साथ आ रहे हैं, डाइएजोटाइजेशन H plus, temperature यहां नहीं दिया हुआ है तो इसका मतलब यहां एल्कोहल सप्लाई होगा कार्बोकैटायन से, तो पहले बन जाएगा ये वाला, ये आपको यहां दिया हुआ है O, ये C O C H three, इसकी मेटा पोर्शन पे यहां से ये कार्बन, ये कार्बन और ये कार्बन, वन टू थ्री, तीन कार्बन, वन टू थ्री, और इस पे लग गया ओ एच। फिर ये दिया हुआ है C R O three H plus oxidising agent, एक ऑलरेडी क्वेश्चन कर चुके हैं, किसमें कन्वर्ट कर देगा, एल्कोहल में, ये बन जाएगा ओ सी ओ सी एच थ्री, यहां से जुड़ा हुआ है कार्बन, कार्बन, ये कार्बन, ठीक है, और ये कन्वर्ट हो गया किसमें, सी ओ ओ एच में। फिर दिया हुआ है H two S O four, क्या करेगा, इसको हटाएगा और इसकी पैरा पोर्शन पे अटैक हो जाएगा क्योंकि ये ऑर्थो पैरा डायरेक्टिव है, तो फाइनली जो प्रोडक्ट बनेगा ना वो ये बन जाएगा ओ सी ओ सी एच थ्री, ठीक है। और साथ के साथ जब ये जुड़ेगा ना तो दो चीजें यहां पे और होगी, एस्टर लगा हुआ है तो एस्टर का हाइड्रोलाइसिस होने की पॉसिबिलिटी भी यहां भी जनरेट हो सकती है। एच टू एस ओ फोर डालूंगा तो इसका हाइड्रोलाइसिस H और OH और इधर से ये रिएक्शन, तो ये फाइनली बन जाएगा, इधर आ जाएगा OH, ठीक है, और इधर ये वाला डबल बॉन्ड O और ये वाला। ऐसा ऑप्शन अगर हम चेक करने जाएंगे तो ऐसा ऑप्शन अपने पास कहां पे है, पैरा पोर्शन पे सी डबल बॉन्ड ओ होना चाहिए, ऑर्थो पे नहीं होना चाहिए। फर्स्ट इज करेक्ट आंसर, इसका जो आंसर जाएगा वो जाएगा first. Next, NaBH4 reducing agent है, इसका रिडक्शन नहीं करेगा, इसका कर देगा। सिंपल क्वेश्चन है, ये OH में कन्वर्ट हो जाएगा और ये एजिट रह जाएगा। इजी क्वेश्चन अब तक का सबसे पेपर में। नेक्स्ट, The increasing order of reactivity for the following LiLH4 with LiLH4, तो ये भी एसिड डेरिवेटिव है, तो देखो इसका प्लस आर लग रहा है, इसका भी प्लस आर लग रहा है, इसका माइनस आई लग रहा है, इसका भी प्लस आर लग रहा है। सबसे ज्यादा रिएक्टिव सी, क्योंकि LiLH4 में से अटैक कौन करता है, H minus, जो कि क्या है, न्यूक्लियोफाइल। सी सबसे ज्यादा रिएक्टिव है, फिर प्लस आर सबसे कम किसका लगेगा, इसका, क्योंकि इसका रेजोनेंस डिस्टर्ब हो रहा है, इधर भी जा रहा है, तो फिर डी हो जाएगा। NH2 का प्लस आर ज्यादा लगता है, प्लस आर बढ़ेगा तो रिएक्टिविटी कम हो जाएगी, फिर बी हो जाएगा, सबसे ए हो जाएगा। तो ऐसा ऑप्शन अगर हम देखेंगे C D B A, C D B A, first is correct answer. Next, तो ये 74 क्वेश्चंस थे, इनका Solution मैंने करवाया। पेपर काफी लेंथी था, अच्छे क्वेश्चंस थे। एल्डोल रिड्यूसिंग नेचर पे क्वेश्चन पूछ रहा है, टेस्ट पे क्वेश्चन पूछ रहा है, एनसीईआरटी बेस्ड कंसेप्ट है, बट सभी कंसेप्ट को आपको ढंग से रीड करो, इनके कंसेप्ट को आप सीखें। इसी के साथ हमारा फोर्थ यूनिट जो था, फाइव यूनिट जो था Carbonyl Compound Acid Derivative, ये खत्म होता है। नेक्स्ट में हम बात करेंगे नेक्स्ट यूनिट में biomolecule, polymer, chemistry unit life. Okay, thank you.